मशकार दोस्तों, स्वागत थे आप सभी लोगों का एक बार फिर से दोस्तों, ये है दुनिया की सबसे अमीर राशी साल 2023 से साल 2040 तक साथवे आसमान पर रहेगा इन राशी वालों का भाग्य जी हाँ दोस्तों, भगवान भोलेनात के आशिरवात से बारा राशियों में से कुछ राशियां बहुती भाग्यशाली साबित होने वाली है जी हाँ, तो भगवान भोलेनात इन राशी वालों पर बहुत अधिक प्रसन हो गए है जिसे अब इन राशी वालों के लिए साल 2023 से साल 2040 तक का समय बहुती अच्छा समय साबित होने वाला है जी हाँ दोस्तों इस समय में इन राशी वालों को भगवान भोले नात के आशिरवाद से अनेख प्रकार की बड़ी-बड़ी खुशखबरियां, बड़े-बड़े लाब, धनलाब और बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है जिसे अभी इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा और भागेशाली राशियां ये कौन-कौनसी है जिनको भगवान भोले नात के आशिरवाद से साल 2023 से साल 2040 तक के समय में अनेख प्रकार की बड़ी-बड़ी खुशखबरियां या बड़े-बड़े लाब मिलने वा इनी कुछ भागेशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें बिलकुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें क्यूंकि ये वीडियो इन राशी वालों के लिए बहती बेहत महत्वपूर्ण हो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है भगवान भोलेनात के सच्चे भक्त इस वीडियो को एक लाइक करें कमेंट बॉक्स में जै भोलेनात अविश्य लिखें जिसे भोलेनात का आशिरवाद आपको सीधे प्राप्त हो सकें अभी अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस करें और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें चलिए तो अब बात करते हैं उन भागिशाली राशों के बारे में जिनके लिए भगवान भोलेनात के आशिरवाद से साल 2023 से साल 2040 तक का समय बहुती अच्छा साबित होने वाला है इस समय में ये राशी वाले धन से माला माल होंगे यूं कहें कि इस समय में इन राशी वालों का भाग्य सात्वे आस्मान पर रहेगा चलिए शुरू करते हैं दोस्तों इसमें कोई शक नहीं है कि व्यक्ति के जीवन में ग्रहों का काफी मैत्व होता है जहां जब व्यक्ति के जीवन में कुछ भी अच्छा या बुरा होता है तो उसमें ग्रहों का बहुत बड़ा हात होता है गौर तलब है कि अगर किसी व्यक्ति के जीवन में ग्रहों की सिति अनुकूल हो तो उसके जीवन में सब कुछ अच्छा ही होता है अगर ग्रहों की सिथी अच्छी ना हो तो व्यक्ति के जीवन में दुखों का पहाड भी तूट सकता है वहीं शास्त्रों के अनुसार भगवान शिव को इस पूरी स्रिष्टी का निर्माता कहा जाता है केवल इतना ही नहीं इसके अलावा भगवान शिव को देवों के देव महादेव भी कहा जाता है यानि धार्मिक शास्त्रों के अनुसार भगवान शिव का स्थान बेहत उचा है हालंकि भगवान शिव सुभाव से जितने भूले माने जाते हैं उतना ही ज़्यादा उन्हें क्रोध भी आता है मगर इसमें कोई शक नहीं है कि भगवान भोलेनाज को खुश करना बेहत आसान है जी हां जिस व्यक्ति पर एक बार भगवान शिव की कृपा हो जाए यकीनन उसका अच्छा समय आने से कोई नहीं रोक सकता बहराल आज इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी राश्यों के बारे में बताने वाले हैं जिन पर भगवान शिव की कृपा हो गई है जिससे अब इन राशी वालों के लिए साल 2023 से साल 2040 तक का समय बहुती अच्छा समय साबित होगा इनका भाग अब उदय होने वाला है जी हां दोस्तों आपको बता दे कि भगवान शिव की कृपा से इन राशी वालों के जीवन में अब बड़ा परिवर्तन होने वाला है इन राशी वालों के जीवन में अब खुशियां ही खुशियां आने वाली है जी हाँ दोस्तों इन खुशकस्मत राशियों के बारे में बात कर रहे हैं उन नसीब और भागशाली राशियों में से जो पहली राशी है जिनके लिए भगवान भूले नात के आशिरवाद से साल 2023 से साल 2040 तक का समय बहुत ही अच्छा समय सावित होगा दोस्तों सबसे पहली राशी है मेश राशी मेश राशी वालों को बता दें कि भगवान शिव मेश राशी वालों के लोगों पर इस समय बहुत ही अपनी अपार कृपा बरसाने वाले हैं बता दें कि ना केवल इस समय में इस राशी वालों को धनलाब होगा बलकि इनके व्या पार में भी खुब तरक्य होगी इसके अलावा जो लोग नौकरी करते हैं उनको तरक्य मिलने के पूरे योग है जो लोग विदेश में नौकरी करने का सपना देख रहे हैं तो वो सपना भी इनका जल्दी पूरा हो जाएगा दोस्तों आपको बता दे नौकरी प्राप्ति के योग है, मेश राशी वालों इस समय में गौर्दलब है कि आपके जो भी कारे रुके हुए हैं सफलता पूर्वक पूरे होंगे, नौकरी की दुरुष्टी से इन राशी वालों को इस समय बहुती अच्छा प्रमोशन मिलेगा, घर परिवार में खुशियों का माहोल रहेगा घर परिवार में सुख शान्ती का वातावरन रहेगा, आपको बता दे सभी कारे सभी मनोकामना भगवान शिव आपकी पूरी करेंगे, आपके लिए इस समय भरपूर तरकी का समय आने वाला है दूसरी राशी है सिंग राशी, सिंग राशी वालों आपको बता दे कि भगवान शिव आपके लिए इस समय में धन की वर्षा करने वाले हैं, धनलाब प्राप्ती करने के योग बन रहे हैं साल 2023 से साल 2040 तक सिंग राशी वालों भरपूर लाब उठा ले, महादेव की कृपा सिंग राशी पर इस समय बेहद ही महरबान हैं, बता दे आपको ना केवल इस समय मान समान मिलेगा बलकि समाज द्वारा आपको काफी तारीफ भी की जाएगी इसके अलावा आपको इस समय में कही ऐसे नए अवसर मिल सकते हैं, जो आपके जीवन की दशा को ही बदल कर रख देगा, आपके जीवन में अच्छा बदलाव होगा, साथी साथ इस समय में आपको काफी धनलाब होगा, जहां तक एक तरफ से परिवार में खुश्यों का मा होल बना रहेगा, वहीं दूसरी तरफ आपको व्यापार में भी व्रिधी होगी, ये समय आपके लिए खुश्यों भरा रहेगा, चारों तरफ से खुश्याई खुश्यां प्राप्त होगी, सिंग राशी वालों समय का भरपूर लाव उठाएं, इस लिस्ट में जो अगली राशी है, वो है मिथुन राशी, मिथुन राशी मानो भगवान शिव आपके लिए इस समय में यानि साल 2023 से साल 2040 तक के समय में अपार धन सुक संपती की प्राप्ती कराएंगे, बहुत बड़ी खुश्खबरी की प्राप्ती आपको चारों तरफ से धनलाब होगा, इस समय में आपको प्राप्त होगा, इसके अलावा आपके सभी रुकावटी पूरी होगी, आपके परिवार तथा दोस्तों का आपको पूरा साथ मिलेगा, साथ साथ बता दे कि भगवान शिव जी की क्रिपा से इस समय में यानि 2000 साल 23 से लेकर 2040 तक के समय में आपके उप भगवान शिव की क्रिपा बनी हुई है, भगवान शिव की क्रिपा से मुश्किले दूर हो जाएंगी और आपको खोब धन की प्राप्ती होगी, संतान प्राप्ती के आप संतान सुख की प्राप्ती भी होगी, साथी साथ नौकरी मन चाही नौकरी की प्राप्ती होगी, ध अगली राशी है व्रिष्चक राशी भगवान शिव की कृपा से आपके लिए साल 2023 से साल 2040 तक का समय बेहत लाब वाला रहने वाला है धन व्रिधी का लाब होगा सुख संपती में व्रिधी होगी आपकी नौकरी प्राप्ती के योग है घर परिवार में खुश्यों का माहोल रहेगा संतान प्राप्ती का सुख आपको प्राप्त होगा संतान प्राप्ति का सुख आपको प्राप्त होगा साथी साथ आपको बता दे कि जो लोग सरकारी नौकरी का सपना देख रहे हैं तो इस समय में सरकारी नौकरी प्राप्त हो सकती है आपको साथी साथ यदि आप नौकरी करते हैं तो आपको आपके पद में तरकी मिल जाएगी जो लोग विदेश में नौकरी करना चाहते हैं उन व्यक्तियों को विदेश में नौकरी करने की जल्द से जल्द संभावना है आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएगी जो विध्यार्ती हैं विध्यार्तियों के लिए ये समय बहुत ही अच्छा है बहुत अच्छे परिनाम प्राप्त होंगे साथी साथ व्यापार करते हैं तो व्यापार वालों के लिए दिन दुगनी राज चोगनी तरकी होगी मुनाफ़ा होगा प्रिश्चक राशी वालों आपके सभी कार्य सफलता पूर्वक पूर्ण हो जाएंगे आपको घबराने की आविश्यक्ता नहीं है भगवान शिव का पूरा साथ मिलेगा अगली राशी जो है वो है तुला राशी तुला राशी वालों भगवान शिव की कृपा से साल 2023 से साल 2040 तक का जो ये समय है ये आपके लिए बहुत लाबकारी रहेगा लाब मिलेगा धन प्राप्ति के योग हैं, नौकरी प्राप्ति के भी योग हैं, संतान प्राप्ति के लिए भी अच्छे योग हैं, आपके लिए मन चाहा आपको प्यार मिलेगा, इस समय प्रेम सम्मंद मजबूत होंगे, आपका बहुती अच्छा समय आने वाला है, मान समा और प्रतिष्टा में व्रिदी होगी, समाज में आपकी प्रशंसा की जाएगी, इस समय नए अवसर की तलाश करेंगे, तो आपको नए अवसर भी प्राप्त होगे, रोजगार प्राप्ती के अवसर आपको प्राप्त होगे, साथी साथ कोई कारे रुके हुए थे, वे कारे स सफलता पूर्वक समय पर पूरे हो जाएंगे। आय के संसादनों में व्रिधी होगी। धन लाब आपको प्राप्त होगा। साथी-साथ घर-परिबार में खुष्णुमा माहौल रहेगा। कारोबार में व्रिधी होगी। सामाजिक शेत्र में सफलता प्राप्त होगी, अचानक से धन प्राप्ती की संभाफना है, प्रॉपर्टी समंदित ये समय बहुती अच्छा रहेगा, आपके लिए लाब देगा, प्रॉपर्टी समंदित जो भी इन्वेस्ट करेंगे आप मकान खरीच सकते हैं, बाहन खरीच सकते हैं, इस समय बहुती अच्छा समय है, ये राशी वाले समय का भरपूर लाब उठाएं, अगली राशी है कुम्ब राशी, कुम्ब राशी वालों आपको बता दे कि भगवान शिव की कृपास से आपको इस समय में बहुती शुब संदेश मिलने वाले हैं, आपके प्राप्त होगा, फल प्राप्त होगा, आपको आर्थिक सिती पहले से बहतर होगी, साथी साथ रुके हुए कारे सफलता पूर्वक बनेंगे, दोस्तों के साथ मेल जोल भड़ेगा, साथी साथ व्यापारियों के लिए बहुती अच्छा समय रहने वाला है, दिन दुगनी राज चोगनी तरक्की करेंगे, व्यापार में व्रिधी होगी, साथी साथ आपको बता दें कि कुम्ब राशी वालों आपके घर परिवार में खुश्यों का माहोल रहेगा, जीवन साथी का साथ आपको पूरा मिलेगा, आपकी मदुर्वानी की वज़े से आपकी सभी कार पूरे होंगे, इस समय में भगवान शिव की कृपा आपके उपर बनी हुई रहेगी, जिसके वज़े से धन समन्दी सभी परिशानिया धूर होगी, धनलाब प्राप्ति के योग बनेंगे, आपके लिए जो कारे रुके हुए थे वो सफलता पूर्वक बनते चले कुम राशी वालों अब मैसूस करेंगी कि भगवान शिव की कृपा से ये समय आपके लिए बहुत ही अच्छा समय रहेगा, धन प्राप्ति का समय रहेगा, चारों तरफ से लाब ही लाब मिलेगा, भरपूर लाब उठाएं अगली राशी है कन्या राशी, कन्या राशी वालों आपको बता दे भगवान शिव की कृपा से आपके लिए ये समय बहुत ही अच्छा समय साबित होगा, महा दे भोले भंडारी कन्या राशी वालों पर बहुत अधिक प्रसन हैं, अपनी कृपा प्रधान करने वाले हैं, कन्या राशी वालों के लिए अब आपके जीवन में ऐसी खुशकबरी मिलने वाली है जिसे सुनकर आपके घर परिवार में खुशियां ही खुशियां आएंगी आपका यदि कोई दुश्मन है तो वो दुश्मन डर जाएगा दोस्तों बहुत बड़ी खुशकबरी आपको मि मादेव की क्रिपा से साथी साथ आपके बड़े बड़े लाब धनलाब की प्राप्ती होने वाली है साथी साथ इस समय में कोई बड़ी नौकरी आपको प्राप्त हो सकती है पिता का आशीरवाद आपको मिलेगा घर परिवार का आशीरवाद मिलेगा माता पिता का पूर्ण होंगे, महादेव की क्रिपा तो बनी रहेगी, साथी साथ बड़े बुजर्बों का भी आशिर्वात आपके उपर रहेगा, जिसकी वज़े से कोई भी किसी भी कार्य में रुकावटे हैं, वो खतम हो जाएंगी, व्यापार करते हैं तो व्यापार में लाब होगा, धन प्राप्ती के स्तोत्र बनेंगे, आपके लिए संतान प्राप्ती का सुख प्राप्त होगा, मन चहार रोजगार आपको प्राप्त होगा, यदि आप नौकरी करते हैं, पदोनती प्राप्त हो सकती है, वाहन या मकान खरीच सकते हैं, ये कहना घलत नहीं होगा, कि ये सम आपके लिए बहुती अच्छा रहने वाला है। कन्या राशी वालों समय का भरपूर लाब उठाएं। इस लिस्ट में जो अगली राशी है वो खुशनसीब राशी है धनु राशी। देवों के देव महादेव भगवान भूले बंडारी आपके लिए साल 2023 से साल 2040 तक के समय में धन की वर्षा करने वाले हैं। आपकी जोली खुश्यों से भरने वाले हैं। देवों के देव महादेव भगवान भूले बंडारी के आशीरवात से आपको नौकरी प्राप्ति क योग बनेंगे आय में व्रिधी होगी व्यापार में अचानक लाब मिलेगा जिसे आर्थिक सिती मजबूत होगी सभी अधूरे काम पूरे होंगे भगवान बोलेनाथी क्रिपा से इस साल 2023 से साल 2040 तक के समय में घर परिवार में खुश्यों का माहोल रहेगा आपको बड़ी खुश्खबरियां प्राप्त होंगी धनलाब होगा व्यवसाय में अचानक लाब मिलेगा अकस्मक धनलाब प्राप्त होगा संतान प्राप्ती के योग है मन चाहा रोजगार आपको प्राप्त होगा विदेश में आप पढ़ाई कर सकते हैं यदि कोई सपना है वो भी पू मतलब भगवान भूले नाथ आप पर अपनी कृपा बरसाने वाले हैं। दो अजार चालीस तक के समय में इन राशी वालों पर भगवान शिव की कृपा बनी रहेगी। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हमने आपको बताया साल 2023 से साल 2040 तक के समय में इन राशी वालों पर भगवान शिव की कृपा बनी रहेगी। भगवान भोलेनात के आशीरवाद से इस समय इन राशी वालों को अनेक प्रकार के लाब, धनलाब और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होगी जिससे इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा। भगवान बोले नात का अशिरवाद आपको प्राप्त हो जै बोले नात की वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें